नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में आप देखेंगे काइन मास्टर का पेड वर्जन और फ्री वर्जन दोनों में क्या एक्जक्ट डिफ्रेंस है और पेड वर्जन में कौन-कौन से एक्स्ट्रा फीचर्स है जो फ्री वर्जन में नहीं मिल पाते इसके अलावा क्या वीडियो पर बने देएगा मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल फुल टू नॉलिज में यहाँ पर आप देखेंगे उपर वाले मोबाइल में प्रीमियम वर्जिन है जिसका 249 पर मन सब्सक्रिप्शन ले रखा है और रेनुवल डेट है 28th of October वही नीचे वाले मोबाइल में आप देखेंगे काइन मास्टर का फ्री वर्जिन और इसको बाइ करने के लिए सब्सक्रिप्शन लेना होगा जिसकी फी है 249 पर मन्द और 1299 पर एयर जिसमें 7 डेज फ्री ट्रायल मिलेगा दोस्तो काफी सारी वेबसाइट्स हैं जहाँ पर काइन मास्टर का प्रीमियम वर्जिन अवेलबल है वो भी फ्री में जिसको स्टार्टिंग में मैंने भी ट्राय किया था बट उसमें काफी सारे बक्स एन इशूस थे जैसे की मल्टी लेयर्स, नॉट अलाउड, एक्सपोर्ट वीडियो क्वालिटी और मैनी अधर रीजिन्स तो चलिए देखते हैं सबसे पहले काइन मास्टर स्टोर हमें क्या क्या मिलता है प्रीम वर्जिन में जो फ्री वर्जिन में नहीं मिल पाता है फर्स्ट आप में कुछ इमेजिस और एनिमेशन मिल जाती है और जिसके भी आगे प्रीमियम मेंशन है दाट मिन्स वो फ्री वर्जिन में डाउनलोड नहीं हो पाएगी इसके नीचे एफेक्स में कुछ प्रीमियम इफेक्स मिल जाते हैं जैसे की बलर, कलर्स, दिस्टोर्शन, ट्रांसफॉर्म्स, मास्क, ग्लिच, लैंस, नॉइस इसमें से कुछ इफेक्स फ्री वर्जिन में भी डाउनलोड हो सकते हैं बट अगेन प्रीमियम वाले ओनली पेट वर्जिन में ही मिल पाएंगे ट्रांजिशन में काफी सारे ट्रांजिशन इफेक्स मिल जाते हैं जैसे की 3D, Action, Analog, Color, Cross, Split, etc. जिसे अगेन आप ओनली पेट वर्जिन में ही डाउनलोड कर पाएंगे पिर आते हैं नीचे स्टिकर्स पर तो यहाँ पर फ्री वर्जिन के लिए भी काफी सारे स्टिकर ऑप्शिन्स अवेलबल हैं जो फ्री में डाउनलोड किये जा सकते हैं और टेक्स्ट जो की most useful feature है अच्छी बात यह है कि आप इसे फ्री एन प्रीमियम दोनों वर्जिन्स म अवेलबल हैं जहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं बट नीचे जो sound effects वाला option है इसमें काफी अच्छे अच्छे और useful sound effects मिल जाते हैं और यह free version के लिए limited option ही available है इसके बात clip graphics में in animation, out animation जो again most useful feature है यहां आपको different type के graphics मिल जाएंगे जैसे कि celebration, cinematic, modern, simple, promotion, etc जिसमें से डाउनलोड कर पाएंगे इसके बाद जो आपको free version में नहीं मिल पाता है वो नीचे के दो options आप देख सकते हैं free version में आपको यह नहीं देखने को मिलेंगे जो पहला option है that is video and other option is premium images वीडियो में कुछ green screen videos available हैं जो काफी useful है images के लिए आपके पास और भी कई options हैं internet पर जहां से आप ले सकते हैं अब बात करते हैं video editing features की तो सबसे पहले जिस video को edit करना चाहते हैं उसको कर लेते हैं select इसके बाद video cut feature में देखेंगे तो सभी options same है नीचे clip graphics में extra options है जो paid versions में ही available है video speed similar है दोनों में up to 8 to 16x reverse options दोनों में working है rotate mirroring again दोनों versions में same है इसके अलावा color filter, adjustment, equalizer, volume envelope, reverb, voice changer, wignet, extract video सभी features similar है no difference layers में effect, stickers, text पे हम पहले ही बात कर चुके हैं इसके अलावा handwriting feature में भी कोई difference नहीं है recording working in both versions similarly और audio में जैसे की मैंने पहले भी आपको दिखाया था premium version के लिए ये काफी सारे music and sfx sound effects available है finally अब video को करते हैं यहां से export तो यहां पर आप देखेंगे दोनों versions में video resolution and frame rate same है so there is no difference अगर आपके phone में resolution और frame rate कम show हो रहा है तो आप इसे easily settings में जाकर third option device capability information को select करेंगे and top right corner में three dots पर click करके run analysis now करेंगे तो यह increase हो जाएगा यहां पर video भी export हो चुका है और इसको play करके देखते हैं तो video में आप देख सकते हैं free version में kind master watermark show हो रहा है जबकि premium में यह आपको नहीं मिलेगा so यहां difference की अगर बात करें तो दोनों versions में features को लेके कुछ ज्यादा difference नहीं है बस premium version में आपको kind master store का premium access मिल जाता है और watermark and ads देखने को नहीं मिलेंगे so according to me अगर आपको basic video editing software की requirement है और watermark से issue नहीं है then आप free version यूज कर सकते हैं premium version के लिए आपको pay करना नहीं चाहिए but वहीं अगर आप professional वीडियो बनाते हैं और कुछ advanced premium features की ज़ुरहत पड़ती है तभी आपको यह subscription लेना चाहिए उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो like और share करें और चैनल पर फर्स टाइम आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना और साथी बैल आइकन को जरूर करें क्योंकि future में आने वाली वीडियो की notifications तभी मिल मिलते हैं एक और नई वीडियो में नहीं knowledge के साथ till then be safe and keep watching full to knowledge